हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक जो कि आपकी डेली लाइफ से जुड़ा हुआ है और वो है Calendar. तो आज मैं Calendar के बारे में आपको बहुत सी ऐसी बातें बताऊंगा जिनमें से ज़्यादातर बातें शायद आपको पता नहीं होंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम शुरुआत करेंगे Calendar की शुरुआत से। 0001 जो फर्स्ट ईयर रहा होगा आपका, that was 0001, और जब उसका पहला दिन रहा होगा that is first जनवरी, उस दिन जो डे था उस दिन डे था मंडे। तो आपको यही चीज़ ध्यान में रखनी है। अब इस बात को ध्यान में रखे हमको ये पता करना है कि Calendar वर्क कैसे करता है या सेम Calendar अपने आप को कितने टाइम के बाद रिपीट करता है। तो आपको पता है कि एक वीक जो होता है, एक हफ्ता जो होता है, उसमें सेवन डेज होते हैं। अगर हम एक मंथ की बात करें तो एक मंथ में वो डिपेंड करता है कि कौन सा मंथ है, तो उसमें 28 से लेके 31 तक कोई भी नंबर ऑफ डेज हो सकते हैं। और अगर हम एक साल की बात करें तो एक साल में इन जनरल 365 डेज होते हैं, बट जो लीप ईयर होता है, लीप ईयर में 366 डेज होते हैं। अब आपके सामने क्वेश्चन ये आता है कि लीप ईयर होता क्या है। तो जनरली आप कहते हो कि एक लीप ईयर जिसमें एक दिन एक्स्ट्रा होता है बाकी ईयर्स में, फरवरी जो होता है वो 28 फेब तक जाता है और लीप ईयर में 29 डेज होते हैं फेब के मंथ में, बाकी सब कुछ लगभग सेम ही होता है। तो इतना डिफरेंस होता है, इस वजह से लीप ईयर में एक दिन एक्स्ट्रा होता है। लेकिन ये लीप ईयर आता कब है? तो आपका जो जनरल आंसर होता है वो ये होता है कि लीप ईयर हर चार साल बाद आता है, और ये फैक्ट गलत है। लीप ईयर हर चार साल बाद नहीं आता है। और इसका मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। जब 2096 होगा तो ये लीप ईयर होगा, लेकिन जब 2100 होगा, इसके चार साल बाद ये एक नॉन लीप ईयर होगा, ये लीप ईयर नहीं होगा। और अगला लीप ईयर जो आएगा वो आएगा 2104, तो यहाँ पे जो लीप ईयर आएगा वो आठ साल के बाद आएगा। इन जनरल लीप ईयर चार साल बाद आता है। ये लीप ईयर चार साल के बाद क्यों नहीं आएगा, यहाँ पे आठ साल के बाद क्यों आ रहा है? तो लीप ईयर के कुछ रूल्स हैं जो आपको ध्यान में रखना है कि हर वो नंबर जो चार से डिवाइड हो जाता है वो लीप ईयर होता है, पहली चीज़। लेकिन कुछ एक्सेप्शंस हैं, इसमें कुछ एक्सेप्शंस हैं। हर वो नंबर जो सौ से डिवाइड होता है वो नॉन लीप ईयर होता है।
लीप ईयर वैसे हर चार साल बाद आता है, लेकिन बात ये होती है कि जो सौ होता है, मतलब सौ से डिवाइड हंड्रेड, टू हंड्रेड, three hundred, तो आप ये कह सकते हो इसको हम कहते हैं सेंचुरी ईयर। दस साल के टाइम को हम डिकेड बोलते हैं, सौ साल के टाइम को हम सेंचुरी बोलते हैं। तो हर सेंचुरी ईयर जो होता है वो एक नॉन लीप ईयर होगा। तो हंड्रेड, टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड ये क्या होंगे? नॉन लीप ईयर्स होंगे। लेकिन अब इसमें एक और ट्विस्ट है और वो ये है कि हर फोर्थ सेंचुरी ईयर ये लीप ईयर होगा। तो इन जनरल कॉमनली बोलने के लिए ये तो ठीक है कि लीप ईयर हर चार साल के बाद आता है, लेकिन जहाँ पे बात आती है सेंचुरी ईयर की, वो लीप ईयर नहीं होता। हंड्रेड, जबकि वो चार से डिवाइड हो जाता है, टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड, ये सब फोर से डिवाइड होते हैं, लेकिन ये लीप ईयर नहीं होते हैं। लेकिन फोर हंड्रेड लीप ईयर होता है, फिर five, six, seven hundred leap year नहीं होंगे, एट हंड्रेड लीप ईयर होगा, nine, ten, eleven hundred leap year नहीं होंगे, ट्वेल्व हंड्रेड लीप ईयर होगा, thirteen, fourteen, fifteen hundred leap year नहीं होंगे और सिक्सटीन लीप ईयर होगा, फिर टू थाउजेंड लीप ईयर होगा। अब अगला जो सेंचुरी ईयर आएगा, जो लीप ईयर होगा, वो होगा टू फोर जीरो जीरो, चौबीस सौ। तो पहले इक्कीस सौ, बाईस सौ और तेईस सौ वो लीप ईयर नहीं होंगे। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि लीप ईयर कौन सा साल होता है और कौन सा साल नहीं होता है। तो यहाँ पे जब टू वन ज़ीरो ज़ीरो आएगा तो वो लीप ईयर नहीं होगा, तो उस समय जो लीप ईयर आएगा वो चार साल बाद नहीं बल्कि आठ साल बाद आएगा। अब एक प्रॉब्लम हमारे पास आती है कि बाकी सब कुछ तो एज it is चलता रहता है, बाकी चीज़ों के बारे में हमको पता रहता है, बट हम मैच नहीं कर पाते हैं डेट से किसको, डे को। कि अगर मैं आपको पूछूं कि फर्स्ट जनवरी 2015 उस दिन कौन सा डे था, तो हम उसको नहीं बता पाते हैं। तो आज हम वही डिस्कस करेंगे कि क्या कनेक्शन होता है ये वीक के डेज में और ये ईयर के डेज में। तो वीक डेज कैसे रिलेट होते हैं और कैसे ये वीक डेज रिपीट होते हैं, संडे मंडे कैसे रिपीट होते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बता दिया कि फर्स्ट जनवरी जो आपका ज़ीरो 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 वन जो पहला साल था, उस समय उस दिन क्या था, मंडे था। अब ये चीज़ें टाइम टू टाइम हर साल चेंज होती हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आपको पता है कि जो डे होता है कोई भी वीक का, वो सात दिन के बाद रिपीट होगा। आज मंडे है, सात दिन के बाद फिर से मंडे आएगा, फिर फोर्टीन डेज के बाद फिर सेवन के जो भी मल्टीपल हैं उनके बाद फिर से मंडे आता रहेगा। लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है? प्रॉब्लम ये होती है कि एक साल में जो दिन होते हैं वो होते हैं तीन सौ पैंसठ, और अगर आप इसको सेवन से डिवाइड करोगे तो ये डिवाइड होता है फिफ्टीन और फिफ्टी टू। तो इसमें फिफ्टी टू, फिफ्टी टू से तो कंप्लीटली डिवाइड हो जाता है, तो इसमें कितने हो गए, फिफ्टी टू क्या हो गए, वीक्स हो गए। तो एक साल में एक्चुअल में फिफ्टी टू वीक्स होते हैं, लेकिन एक दिन एक्स्ट्रा बच जाता है।
तो सात दिन के बाद जितने भी दिन एक्स्ट्रा बचते हैं उनको हम कहते हैं, इनको आप याद रखना ऑड डेज, हम इनको नाम देते हैं ऑड डेज। इतने दिन एक्स्ट्रा बचते हैं और इनकी वजह से ही प्रॉब्लम होती है। अदरवाइज़ आपके लिए फिक्स होता कि साल के कौन से दिन कौन सा डे आएगा, वो सब कुछ फिक्स होता, लेकिन ये फिक्स क्यों नहीं है? इस ऑड डे की वजह से। अब 364 डेज तक तो सब कुछ चल रहा है। अब जो 365th day होगा वो ऑड डे, उस दिन फिर से मंडे आ जाएगा, तो दिसंबर जो थर्टी फर्स्ट होगा उस दिन मंडे आ गया होगा। तो फिर अगले साल इसकी वजह से Calendar चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे आपके पास एक जनरल क्वेश्चन होता है कि अगर मैं Calendar की बात करूँ डेज़ और वीक के डेज़ के हिसाब से, अगर एक Calendar की बात की जाए तो डेट और वीक के डेज़ के हिसाब से टोटल कितने टाइप के कैलेंडर्स हो सकते हैं, कितने डिफरेंट कैलेंडर्स यहाँ पे बन सकते हैं। तो आपको ध्यान में रखना है कि डिफरेंट कैलेंडर्स केवल एक ही चीज़ पे डिपेंड करेगा, क्योंकि एक बार जो फर्स्ट जनवरी है, फर्स्ट जनवरी के बाद तो सब कुछ सेम चलेगा। अगर फर्स्ट जनवरी को मंडे आ गया तो फर्स्ट जैन को अगर मंडे आ गया तो उसके बाद ट्यूसडे वेंसडे तो एज it is चलेंगे। तो अगर जिस भी साल फर्स्ट जनवरी को मंडे आया तो उस साल का पूरा Calendar वैसा ही होगा। अब कुछ सालों बाद फिर से फर्स्ट जैन को मंडे आया तो पूरा Calendar वैसे ही होगा। तो ऐसे में अगर मंडे आया तो एक टाइप का Calendar बनेगा, ट्यूसडे आया तो दूसरे टाइप का, फर्स्ट जनवरी को वेंसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे और संडे, ये सात दिन आ सकते हैं और इन सात दिन के हिसाब से सेवन डिफरेंट कैलेंडर्स बनेंगे। तो ये सेवन डिफरेंट कैलेंडर्स होते हैं हमारे पास। लेकिन यहाँ पे एक और ट्विस्ट है, वो हो सकता है लीप ईयर हो और उसमें होते हैं थ्री सिक्सटी सिक्स डेज, तो वो ट्वेंटी एट फेब तक तो हो सकता है सेम चले, लेकिन अगर लीप ईयर है तो ट्वेंटी नाइन फेब की वजह से उसके बाद का जो Calendar है वो चेंज हो जाएगा। तो ऐसे ही सात Calendar लीप ईयर्स के लिए भी होंगे। तो टोटल अगर आप कैलेंडर्स की बात करो तो आपको फोर्टीन डिफरेंट टाइप के कैलेंडर्स मिलेंगे। डेज और डेट के अकॉर्डिंग जो मैच करोगे अगर आप डेट और डेज को, तो ऐसे में आपको केवल और केवल 14 डिफरेंट टाइप के कैलेंडर्स मिलेंगे। तो ये तो एक इंटरेस्टिंग फैक्ट हो गया कैलेंडर्स के बारे में। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक ऑड डे होता है और इसी ऑड डे के बेसिस पे आप Calendar को रिपीट कर सकते हो। अब यहाँ पे एक साल में एक ऑड डे हुआ, फिर दूसरे साल में दो ऑड डे हो जाएंगे, तीसरे साल में तीन ऑड डे हो जाएंगे। लेकिन अगर हम बात करें चौथे साल की, तो चौथा साल क्या होगा? लीप ईयर होगा। हर चौथा साल लीप ईयर होगा एक्सेप्ट सेंचुरी ईयर, ये ध्यान में रखना। तो चार साल जो होंगे, चौथे साल में दो ऑड डेज हो जाएंगे, क्योंकि वहाँ पे एक दिन और एक्स्ट्रा है। तो यहाँ पे 365 की जगह 366 होता है, तो वहाँ पे दो ऑड डे हो गए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक साल में एक ऑड डे, फिर दो साल में एक और हो जाएगा तो दो ऑड डे बच जाएंगे, फिर तीन साल में तीन ऑड डे, चार साल में फिर, क्योंकि चौथे साल में दो और एक्स्ट्रा ऑड डे मिलेंगे तो पांच ऑड डे हो जाएंगे, फिर पाँच साल में छः ऑड डे हो जाएंगे और छः साल में सात ऑड डेज हो जाएंगे। तो जो सातवां साल होगा सात ऑड डेज का मतलब क्या हुआ, अब तो वीक पूरा हो गया एक, तो सातवां जो साल होगा, सेवन्थ जो ईयर होगा, उस सेवन्थ ईयर का जो Calendar होगा वो फर्स्ट ईयर के जैसा ही होगा। लेकिन ये बार बार नहीं होता, क्योंकि अब फिर इसके बाद एट्थ ईयर आएगा, फिर वो लीप ईयर आएगा, तो उसमें पहली दो ऑड डेज आ जाएंगे। अब इसमें प्रॉब्लम होती है, यहाँ पे ऐसा चलता रहता है। तो Calendar कितने साल के बाद रिपीट होता है, चलिए देखते हैं। तो अगर हम सौ साल का Calendar लें तो आपको पता है हर चार साल के बाद रिपीट होता है, तो इसके हिसाब से सौ साल में पच्चीस लीप ईयर होने चाहिए थे। लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, सेंचुरी ईयर लीप ईयर नहीं होता है। इसका मतलब सौ साल में केवल ट्वेंटी फोर ही लीप ईयर्स होंगे, ट्वेंटी फोर लीप ईयर्स। और आपको पता है कि एक लीप ईयर में दो ऑड डे होते हैं, तो इसका मतलब ट्वेंटी फोर लीप ईयर में फोर्टी एट ऑड डेज हो जाएंगे, फोर्टी एट ऑड डेज, और बाकी बचे seventy six non leap year, तो सेवेंटी सिक्स आपके नॉन लीप ईयर्स होंगे। तो उसमें क्योंकि आपको पता है एक नॉन लीप ईयर में कितने ऑड डेज हुए, एक ही ऑड डे होता है एक नॉन लीप ईयर में, तो उसमें कितने ऑड डेज हो जाएंगे फिर सेवेंटी सिक्स। आप चाहो तो इसमें से ऑड डेज को अलग से निकाल लो, क्योंकि फोर्टी टू डेज का तो एक कुछ वीक हो जाएंगे, छः वीक हो जाएंगे इसमें कंप्लीट, और इसके अलावा कितने दिन बच गए फिर छः ऑड डे, केवल इसमें से छः ऑड डे बचे। और इस सेवेंटी सिक्स में से भी आपको पता है सेवेंटी तो डिवाइड हो जाता है सेवन से, तो छः ऑड डे यहाँ से भी बचेंगे, छः और छः बारह ऑड डेज, और इस बारह, बारह भी क्या होता है सेवन से ज़्यादा होता है। तो फिर से जब भी ये सेवन से आगे निकलता है तो आप सेवन से डिवाइड कर दीजिए, क्योंकि सेवन डेज में तो एक वीक पूरा हो गया, तो आपको मिले सेवन से डिवाइड करोगे तो बचेगा कितना, five, seven one sir seven, तो ये फाइव बचेगा, तो फाइव ऑड डेज होंगे। एक बार मैं आपको फिर से समझा देता हूँ ऑड डेज कैसे काउंट करते हैं हम। एक साल में एक ऑड डे जो नॉन लीप ईयर होता है, ठीक है, और जो लीप ईयर होता है उसमें होते हैं दो ऑड डे। अगर मैं सौ साल की बात करूं तो हर चार साल के बाद, क्योंकि लीप ईयर आता है तो उस हिसाब से पच्चीस लीप ईयर होने चाहिए थे, क्योंकि चार से अगर आप सौ को डिवाइड करोगे तो ट्वेंटी फाइव आता है। लेकिन जो सेंचुरी ईयर होता है वो लीप ईयर नहीं होता है, तो इसका मतलब पच्चीस नहीं बल्कि केवल कितने लीप ईयर होंगे, सौ साल में चौबीस लीप ईयर होंगे। और क्योंकि एक साल में दो ऑड डेज होते हैं, अगर हम लीप ईयर की बात करें, एक लीप ईयर में दो ऑड डेज होते हैं, तो चौबीस साल में अड़तालीस ऑड डेज हो जाएंगे। लेकिन ऑड डेज हम किसको कहते हैं कि एक वीक कंप्लीट होने के बाद वीक को छोड़ के कुछ एक्स्ट्रा बच जाते हैं, उनको ऑड डेज हम कहते हैं। यहाँ पर तो ऑड डेज जो हैं वो छः से ज़्यादा तो होने नहीं चाहिए, क्योंकि अगर सात हो गया तो सात तो एक कंप्लीट वीक हो गया, तो ऑड डेज तो फिर वापस जीरो हो गया, क्योंकि हफ्ता क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। तो यहाँ पे हमारे पास ट्वेंटी फोर में फोर्टी एट ऑड डेज आएंगे। फोर्टी एट मैंने क्या कहा अभी, अगर फोर्टी एट ऑड डेज आ रहे हैं, मतलब जैसे ही सेवन से ज़्यादा आ रहे हैं तो आप सेवन से डिवाइड कर दो, तो सेवन से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, फोर्टी टू तो कंप्लीट हो जाता है, है ना, छः वीक तो हो गए, और अभी भी कितना बच गया, छः, तो सिक्स ऑड डेज वहाँ से आ रहे हैं। और लीप नॉन लीप ईयर की अगर हम बात करें तो नॉन लीप ईयर में क्या होगा, 76 नॉन लीप ईयर है हमारे पास, एक नॉन लीप ईयर में एक ऑड डे आता है, तो 76 नॉन लीप ईयर में 76 ही ऑड डेज आएंगे। और 76 को भी आप 7 से डिवाइड करेंगे तो 70 तो कंप्लीट डिवाइड हो जाता है, बचता है 6, तो 6 क्या बच गए, वो ऑड डेज बच गए, बाकी 10 वीक तो कंप्लीट हो गए और 6 ऑड डे बच गए। तो 6 ऑड डे बचेंगे नॉन लीप ईयर से और 6 ऑड डे बचेंगे लीप ईयर से, टोटल हो गए वो 12। फिर 12 7 से ज़्यादा हो जा रहे हैं, फिर 7 से आप उसको डिवाइड करिए तो फिर से आपके पास बच रहा है 5। तो ये 5 ऑड डेज होते हैं कितने साल में, 100 साल में। तो 100 साल में आपको मिल रहे हैं 5 ऑड डेज। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, 100 साल में 5 ऑड डेज, राइट। अगर हम बात करें 200 साल की, तो हर 100 साल में आपको मिल रहे हैं 5 ऑड डेज, तो 200 साल में कितने हो जाएंगे, 5 और आएंगे फिर, तो 5 और 5 10, अगेन 10 7 से ज़्यादा हो गया, तो ऑड डेज कितने आए, 3, 3 ऑड डेज आए 200 साल में। उसी तरीके से अगर हम 300 साल की बात करें तो 300 साल में फिर से 5 ऑड डेज ऐड हो जाएंगे, तो 3 और 5 8 ऑड डेज हो गए। अगेन 8 7 से ज़्यादा हो गया तो 8 को डिवाइड करिए 7 से, रिमाइंडर कितना आ रहा है, 1 आ रहा है। तो 300 साल में केवल एक ही ऑड डे होता है। और अगर हम बात करें 400 साल की, तो 400 साल में 5 ऑड डे होने चाहिए, क्योंकि 300, क्योंकि 300 के बाद 100 साल और हैं, तो 5 ऑड डेज होने चाहिए। लेकिन यहाँ पे एक ट्विस्ट है कि हर 400वां साल जो होता है वो लीप ईयर होता है, तो उसके लीप ईयर होने की वजह से एक और ऑड डे एक्स्ट्रा हो जाएगा, क्योंकि एक लीप ईयर इस समय क्या हो गया, एक्स्ट्रा हो गया। तो 300 साल के बाद जो अगले 100 साल होंगे, 300 और 400 के बीच में ये जो 100 साल होंगे उसमें एक ऑड डे एक्स्ट्रा होगा। और वो क्यों एक्स्ट्रा होगा, क्योंकि जो 400 होता है वो क्या है, एक लीप ईयर है, और एक लीप ईयर होने की वजह से उसमें एक दिन एक्स्ट्रा होता है। बाकी पहले 100, 200 और 300 लीप ईयर नहीं थे, तो एक दिन एक्स्ट्रा होने की वजह से ऑड डे भी क्या हो जाएगा, एक एक्स्ट्रा होगा। जनरली हर 100 साल में 5 ऑड डे होते हैं, इस समय 6 होंगे, और एक ऑड डे पहले से बच रहा था 300 साल तक, तो क्या था, एक ही ऑड डे था, और इस समय 6 और आ जाएंगे, तो ऑड डे कितने हो गए, 0। तो यहाँ से क्या मिला हमको कि जो 400 साल होंगे, 400 साल में 0 ऑड डे। इसका मतलब 400 साल के बाद Calendar फिर से ऐसा ही रिपीट होगा। तो ये जो पूरा का पूरा Calendar एज it is जो रिपीट होता है वो हर 400 साल के बाद रिपीट होगा। मतलब जो सन एक रहा होगा आपका वैसा ही सन 401 होगा, 801 होगा, 1201 होगा, 1601 होगा और 2001 होगा। उसी तरीके से जो दो होगा वैसे ही 402, 802, 1202, 1602 और 2002 का Calendar सेम होगा। तो जो calendar as it is repeat होते हैं वो हर 400 साल के बाद होते हैं, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो अब इन ऑड डेज से मुझे फ़ायदा क्या हुआ? इन ऑड डेज से किसी भी डेट को, कौन सा डे था, संडे, मंडे, ट्यूसडे, वो हम इजीली पता कर सकते हैं। तो वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ये आपको ध्यान रखना है कि 100 साल में पाँच ऑड डे होंगे, फिर 200 में तीन, 300 में एक और 400 में ज़ीरो, फिर 500 में पाँच, फिर 600 में तीन, 700 में एक और 800 में फिर से ज़ीरो हो जाएंगे। तो हर 400 के बाद calendar as it is repeat होता रहेगा। उसके अलावा अगर आप मंथ के अकॉर्डिंग देखो, हर महीने में अगर मैं बात करूं जनवरी की, तो आपको पता है जनवरी में 31 डेज होते हैं, 31 दिन होते हैं। तो 28 डेज के तो चार वीक हो गए, तीन दिन एक्स्ट्रा बच गए। तो जो एक्स्ट्रा डेज बचेंगे उनको हम कहते हैं ऑड डेज। तो जैन में हो गए तीन ऑड डेज, फेब में हो गए, अगर नॉन लीप ईयर है तो ज़ीरो और अगर लीप ईयर है तो एक ऑड डे, क्योंकि अगर नॉन लीप ईयर है तो फेब में कितने डेज होते हैं 28, और अगर लीप ईयर है तो फेब में 29 डेज होते हैं, तो एक दिन एक्स्ट्रा बच जाएगा। नेक्स्ट मार्च, अगर मार्च की बात आए तो थर्टी फर्स्ट तक होता है, तो मार्च में कितने हो गए again three odd days, right. और अगर अप्रैल की बात आए तो अप्रैल में हो गए दो ऑड डेज। उसी तरीके से मई में आप कह सकते हो, ये कुछ भी आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, याद आपको बस थोड़ा सा इतना रखना है, ये आप तुरंत ही कर सकते हो। मई में हो गए अगेन थ्री ऑड डेज, क्योंकि मई में थर्टी वन डेज होते हैं। फिर जून में हो गए ऑड डेज दो, क्योंकि थर्टी तक होते हैं जून। जुलाई में हो गए फिर तीन, अगस्त में हो गए फिर से तीन, क्योंकि जो भी थर्टी फर्स्ट होगा जिसमें भी थर्टी वन डेज होंगे वो तीन ऑड डेज उस मंथ में होंगे। फिर अगस्त के बाद आता है सितंबर, ये थर्टी तक होता है तो यहाँ पे आएंगे दो। फिर आएगा आपका अक्टूबर, तो अक्टूबर में होते हैं तीन, नवंबर में दो और दिसंबर में तीन ऑड डे। खैर, तो इतना आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आप तुरंत ही उसी समय बता सकते हो कि किस मंथ में कितने डेज होते हैं उसके अकॉर्डिंग। अगर 28 डेज होते हैं जो कि किस में होते हैं फेब में, तो वो ज़ीरो ऑड डेज हो गए। और अगर 29 होते हैं, अगर वो लीप ईयर है तो एक ऑड डे हो गया। अदरवाइज़ बाकियों में जो थर्टी फर्स्ट होगा तो तीन ऑड डे और थर्टी होगा तो दो ऑड डे उसमें होंगे। तो ये तो बहुत सिंपल हो गया। अब इन ऑड डेज की हेल्प से हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, तो किसी भी डेट को आपको अगर पूछा गया है कि इस दिन वीक का कौन सा डे होगा, संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे कौन सा दिन होगा, तो वो आप ऑड डेज की हेल्प से पता कर सकते हो। वो कैसे पता कर सकते हो तो देख लेते हैं। अगर हम बात करें संडे की, तो संडे तो आता नहीं है। सबसे पहला दिन जो था वो कौन सा था, मंडे। जो दूसरा दिन आता है वो आता है ट्यूसडे।
फिर तीसरा आता है वेंसडे, चौथा आता है थर्सडे, पांचवा आता है फ्राइडे, छठा आता है सैटरडे और सातवां आता है संडे। तो अगर ये तो एक वीक कंप्लीट हो गया, इसके अलावा अगर एक भी दिन एक्स्ट्रा बचा तो एक दिन जो एक्स्ट्रा बचेगा उस दिन क्या होगा, मंडे। अगर दो दिन बचेंगे तो ट्यूसडे, तीन बचेंगे वेंसडे, चार बचेंगे थर्सडे, पाँच बचेंगे फ्राइडे, छः बचेंगे सैटरडे और सात बचेंगे, सात तो बचेंगे नहीं मतलब ज़ीरो बचेंगे, तो उस दिन होगा संडे। तो बस आपको यही ध्यान रखना है। एक ऑड डे अगर आता है तो मंडे, दो आता है तो ट्यूसडे, तीन आते हैं तो वेंसडे चार, थर्सडे पाँच, फ्राइडे छः, सैटरडे और ज़ीरो संडे। तो बस हमको क्या करना है, ज़ीरो या सेवन दोनों एक ही चीज़ हुई। सेवन ऑड डेज मतलब ज़ीरो ऑड डे, क्योंकि तब सेवन तो पूरा एक वीक हो गया, तो तब उसको आप ज़ीरो ऑड डे कंसिडर करोगे। और सेवन भी आया, सेवन का कोई मल्टीपल आया तो उस दिन संडे हो जाएगा। अब आपके पास क्वेश्चन आता है कोई भी, तो आप कैसे कैलकुलेट करोगे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आपको क्वेश्चन पूछा गया कि फिफ्थ फेब 2035 को कौन सा डे होगा वीक का, संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे। तो ऐसे ही रैंडम एक क्वेश्चन है, तो आप कैसे यहाँ पे कैलकुलेशन करोगे। तो आपको जाना पड़ेगा शुरू से, लेकिन शुरू से जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि Calendar हर 400 साल के बाद रिपीट होता है। तो इसी तरीके का Calendar 400, 800, 1200, 1600 और 2000 के बाद सेम Calendar रिपीट होगा। मतलब जो नया Calendar जो एक से शुरू हो रहा था वो 2001 से भी शुरू होगा। तो क्योंकि हम 2000 के बाद की बात कर रहे हैं अभी, तो हम जो काउंट करेंगे ऑड डेज वो 2000 के बाद ही करेंगे, क्योंकि आपको पता है 2000 में ऑड डेज कितने हो जाते हैं, 2000 में ज़ीरो ऑड डेज हो जाते हैं। तो अब 2000 के बाद के जो सन 2000 होगा, 2000 के बाद के हम काउंट करेंगे ऑड डेज। अब वो कैसे काउंट करेंगे, तो यहाँ पे आप देख लीजिए 2035 तक, तो 2035 तक के ऑड डेज नहीं काउंट करेंगे, क्योंकि तब तो 2035 क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। 2035 नहीं खत्म करना, हमको 2034 तक के सारे ऑड डेज काउंट करने हैं। और वो बहुत ईजी है, क्योंकि हर चार साल के बाद क्या आता है, चार आठ, तो अगर आप इसको 34 ईयर, क्योंकि 2000 के बाद क्या होता है, ये रिपीट होता है। तो अगर हम इस 34 ईयर्स के ड्यूरेशन को देखें, क्योंकि 2000 तक तो ज़ीरो ऑड डे थे, तो अब केवल इस 34 ईयर के ड्यूरेशन में ही हमको क्या निकालना है, ऑड डेज निकालना है। तो अब ऑड डेज कैसे निकालेंगे, तो आपको मैंने अभी बताया, अगर नॉन लीप ईयर होता है तो एक ऑड डे होगा, और अगर लीप ईयर होता है तो उसमें दो ऑड डेज होंगे। तो आप इसको डिवाइड कीजिए चार से, तो ये कितनी बार जाता है, आठ बार। 34 को अगर आप डिवाइड करोगे तो ये होता है एट टाइम्स थर्टी टू। इसका हमको कुछ नहीं करना है, हमको ये देखना है। तो आठ क्या होंगे इसमें, लीप ईयर होंगे, क्योंकि हर चार साल के बाद लीप ईयर आते हैं और यहाँ पे कोई सेंचुरी ईयर है नहीं, तो इसकी हमको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो आठ लीप ईयर मतलब सोलह ऑड डेज तो वहाँ से हो गए, और चौंतीस में से आठ माइनस कर दो, कितने बचे बाकी नॉन लीप ईयर? वो बच गए हमारे पास ट्वेंटी सिक्स। तो ट्वेंटी सिक्स ऑड डे वहाँ से आ जाएँगे। आठ लीप ईयर हैं हमारे पास, वहाँ से सोलह ऑड डे, क्योंकि एक लीप ईयर में दो ऑड डे होते हैं, और twenty six non leap year होंगे तो उससे आएँगे ट्वेंटी सिक्स ऑड डेज, क्योंकि वहाँ पे एक नॉन लीप ईयर में एक ही ऑड डे होता है। तो सोलह सोलह मतलब सात, दो वीक तो कंप्लीट हो रहे हैं, तो यहाँ से केवल दो एक्स्ट्रा डे बच रहे हैं वीक को छोड़ के, सेवन से डिवाइड करके, और इसको अगर आप सेवन से डिवाइड करोगे तो seven into three that is twenty one, और आपके पास जो दिन एक्स्ट्रा बच रहे हैं that is five days. तो पाँच और दो सात, ये आ गया total seven days. Seven odd days मतलब ज़ीरो ऑड डे। तो ये तो बड़ा इजी हो गया आपके लिए कि ज़ीरो ऑड डे चौंतीस साल के बाद वापस ज़ीरो ऑड डे आएँगे। अब हम काउंट करेंगे किसमें, पाँच फेब तक काउंट करेंगे। तो देखिए कैसे काउंट करेंगे। अब हम चलते हैं 2035 में, कहाँ तक जाना है हमको, फाइव फेब तक। 2034 तक का हम ऑलरेडी कर चुके हैं कैलकुलेट, तो फिफ्थ फेब तक जाना है हमको 2035 में। तो पहले जनवरी में देखो, जनवरी में हो गए तीन ऑड डेज, तो तीन ऑड डेज तो जनवरी के हो गए, इससे पहले के कितने थे, ज़ीरो थे। अगर यहाँ पे हमारे पास वन टू थ्री फोर कुछ भी होता तो यहाँ पे हम उसको ऐड कर लेते। प्लस पाँच दिन जो है वो फरवरी के हैं, तो पाँच और तीन कितने हो गए, एट ऑड डेज हो गए। एट की बात करो तो एट को आप सेवन से डिवाइड कर सकते हो, that is one, तो रिमाइंडर कितना आया, वन, एक दिन तभी भी बच जाएगा, तो एक ऑड डे आ रहा है। और मैंने अभी क्या बताया था कि अगर एक ऑड डे आता है तो उस दिन क्या होगा, मंडे होगा। तो अगर आपको पूछा जाए पाँच फरवरी 2035 को कौन सा दिन आएगा, तो उस दिन मंडे आएगा। आप चाहो तो आप चेक कर सकते हो। तो इस तरीके से आप Calendar में कोई भी डेट को पता कर सकते हो कि उस दिन कौन सा दिन था। चलिए एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको समझा रहा हूँ तो थोड़ा सा टाइम लग रहा है, लेकिन आप बहुत इजीली यहाँ पे कर सकते हो। तो एक और एग्जाम्पल देता हूँ मैं आपको। जैसे पास्ट में जाते हैं हम, हम बात करते हैं फिफ्टीन अगस्त 1947, तो ये हमारे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट डेट है। तो आपको अगर ये पता करना है कि इस दिन कौन सा डे था वीक का, तो वो आप कैसे पता कर सकते हो। सेम रूल हमको यहाँ पे भी अप्लाई करना है कि हर 400 साल के बाद का Calendar हमको देखना है, चार फिर आठ फिर सोलह। तो यहाँ पे हम 1600 के बाद, क्योंकि 1600 में क्या हो जाएंगे जीरो ऑड डेज, तो 1600 साल के बाद फिर से रिपीट होगा 17 18 19 फिर 2000। तो हमको 1900 साल तक देखना है। तो 1700 साल में, क्योंकि 1600 में तो ज़ीरो होंगे, फिर 1700 में पाँच होंगे, 1800 में फिर से तीन ऑड डे होंगे और 1900 में एक ऑड डे होंगे। तो पहले 1900 साल तक का देखना है, तो एक ऑड डे तो 1900 साल तक का है।
राइट, क्योंकि 300 साल में कितने ऑड डे होते हैं, एक, तो 1600 साल तक तो जीरो होंगे, तो उसके अगले 300 साल में एक ऑड डे होगा, तो 1900 साल तक कितने ऑड डे हुए, एक ऑड डे हुआ। अब हमको देखना है उन्नीस सौ सैंतालीस का, 47 तक का। लेकिन अगेन आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं, 47 कंप्लीट कर लेते हैं। हमको 47 कंप्लीट नहीं करना, हमको 46 ही कंप्लीट करना है। 47 के अब हम बीच में ही हैं अभी, तो हमको केवल 46 ईयर तक का देखना है। तो 46 ईयर्स में अगर आप देखो तो आपको कितने लीप ईयर्स मिलेंगे, 11 लीप ईयर्स मिलेंगे, और बाकी के जो 35 होंगे वो नॉन लीप ईयर्स मिलेंगे। तो आपको इसका ध्यान रखना है। तो 46 ईयर 1946 तक का कंप्लीट कर लेते हैं हम, तो 11 लीप ईयर में कितने ऑड डेज हो जाएंगे, क्योंकि एक लीप ईयर में दो ऑड डेज होते हैं, तो 11 में 22 ऑड डेज हो जाएंगे, प्लस ये 35 नॉन लीप ईयर के ऑड डेज हो गए। अब ये तो हो गया 1946 तक का कंप्लीट। अब एंटर करते हैं हम 47 में। 47 का हमको जैन, फेब, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त सब कुछ देखना है। अगस्त नहीं देखना क्योंकि अगस्त मिड में हम, तो जुलाई तक पूरा देखना है। तो फिर 47 के हम जैन में जा रहे हैं, तो जैन में 3 ऑड डेज, फिर फेब में 0, फिर मार्च में 3, देन अप्रैल में 2, देन मई में 3, देन जून में 2, देन जुलाई में 3। अगस्त कंप्लीट नहीं हुआ है अभी। अगस्त में कितने दिन है, 15। तो 15 दिन में, वैसे 15 ऑड डेज चाहो तो आप लिख सकते हो, और आप चाहो तो इसको 7 से डिवाइड कर सकते हो। तो 7 से डिवाइड करोगे तो कितना ऑड डे आपको मिले अगस्त में, 1। तो अब यहाँ से आप चेक कर लीजिए, तो एक यहाँ से आ रहा है, इस 22 को चाहो तो आप 7 से डिवाइड कर लो ताकि कैलकुलेशन कम हो। तो एक ऑड डे ये हो गया 2, 35 तो कंप्लीटली डिवाइड हो गया, तो यहाँ से 0 ही मिल रहे हैं, तो 2 ऑड डेज, 2 और 3 5, 5 और 3 8, फिर से 8 हो गया, तो 7 से डिवाइड कर दीजिए, तो बच रहा है फिर से 1, 1 प्लस 2 दैट इज़ 3, 3 6, 2 8, अगेन 8 हो गए यहाँ पे, तो 7 से डिवाइड करो, 1, 3 और 1 4, 4 और 1 5, तो 5 हमारे पास यहाँ पे ऑड डेज आ रहे हैं। और 5 ऑड डेज आने का मतलब कौन सा दिन था उस दिन, फ्राइडे। तो आप बहुत सिंपली इस तरीके के क्वेश्चंस को कर सकते हो। आपको कोई सा भी दिन पूछा है, आप हर दिन को बता सकते हो कि इस दिन में इस डेट को कौन सा वीक का दिन होगा, संडे या मंडे या ट्यूसडे, कोई किसी भी दिन के बारे में आप पता कर सकते हो कि किसी भी डेट को कौन सा दिन होगा। तो ये आपके पास एक तरीका है, तो उसके लिए आपको Calendar को बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा। तो ये कुछ बेसिक्स थे Calendar के। अब आपके पास एक बहुत ही बेसिक तरीके के क्वेश्चंस आते हैं और वो क्वेश्चन बहुत इजी होते हैं, आपको उसमें ऑड डेज वगैरह कुछ ज़्यादा कैलकुलेट करने नहीं पड़ते हैं। हाँ, ऑड डेज का छोटा सा कॉन्सेप्ट उसमें आता है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक क्वेश्चन आ गया, आज डेट है मान लीजिए 24 जून। अब आपको क्वेश्चन पूछा, दिस इज 24 जून 2020, 24 जून एंड 2021 को कौन सा डे होगा। तो आज कौन सा डे है, मान लीजिए आज आपको बताया गया है कि आज जो डे है वो है मंडे। वैसे तो आज मंडे नहीं है, बट क्वेश्चन में आपको दिया है कि आज 24 जून 2020 को आपको बोला गया है कि मंडे है।
तो ट्वेंटी फोर्थ जून 2021 को कौन सा डे होगा, मतलब एक साल बाद कौन सा डे होगा। तो एक सिंपल सी चीज़ है, मैंने आपको बताया एक ऑड डे बचता है। अब आप सोचोगे एक ऑड डे बचता है तो एक का मतलब मंडे हो गया, नहीं, एक ऑड डे का मतलब हुआ कि हम एक दिन एक्स्ट्रा जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे हम ट्वेंटी फोर्थ को मंडे से काउंट कर रहे हैं। हो सकता था कि ये पूछता कि वेंसडे है, तो वेंसडे अगर होता आज तो इसका मतलब एक साल बाद जब हम काउंट करेंगे तो एक दिन एक्स्ट्रा होगा। क्यों एक दिन एक्स्ट्रा होगा? क्योंकि एक साल में एक ऑड डे होता है। क्योंकि हमने वेंसडे से शुरुआत की है तो अगले साल हम इसी दिन जो वीक का डे होगा वो आज के वीक डे से एक ज़्यादा होगा। मतलब आज अगर वेंसडे है तो अगले साल ट्वेंटी फोर्थ को थर्सडे होगा। आज अगर मंडे है तो अगले साल इसी डेट को अगला वाला दिन होगा। तो आज अगर क्या डे है, वेंसडे है, तो अगले साल अगर ट्वेंटी फोर्थ जून 2021 को पूछा गया है तो उस दिन क्या होगा, उस दिन होगा थर्सडे। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम आती है, आपको लीप ईयर का कॉन्सेप्ट पता है। अब आप कहोगे कि 2020 तो लीप ईयर है, तो फिर तो दो दिन आगे होना चाहिए था। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जिस डेट की हम बात कर रहे हैं उस डेट में लीप ईयर का कौन सा कॉन्सेप्ट आ रहा है। तो आपको पता है लीप ईयर किसकी वजह से होता है, लीप ईयर में जो एक वजह से होता है वो होता है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फेब्रुअरी की वजह से। अब अगर हम बात करें ट्वेंटी फोर जून 2020 से ट्वेंटी फोर जून 2021 तक की, तो इस बीच में ट्वेंटी नाइन्थ फरवरी आ रहा है, वो बिल्कुल नहीं आ रहा है। तो एक जो दिन एक्स्ट्रा होगा, और एक दिन तो ऐसे ही एक्स्ट्रा होता है, लीप ईयर में दो दिन एक्स्ट्रा होंगे, तो यहाँ पे वो दिन तो नहीं आ रहा है जो कि ट्वेंटी नाइन्थ फेब 2020 होता है, वो इसमें नहीं आ रहा है। तो आपको इसी चीज़ का ध्यान रखना है, तो हम केवल एक ही दिन एक्स्ट्रा करेंगे। लेकिन अगर आपको पिछले साल का पूछा जाता, पिछले साल जब एक दिन हम आगे जा रहे हैं अगले साल के लिए, तो पिछले साल के लिए क्या करेंगे, एक दिन पीछे जाएंगे। हाँ, लीप ईयर होगा तो दो दिन पीछे जाएंगे या दो दिन आगे जाएंगे अगर अगले साल के लिए पूछा गया तो। अब अगर आपको यही चीज़ 24 जून 2019 को पूछी जाती कि 24 जून 2019 को क्या होता, क्या था, तो 24 जून 2019 को हमको जाना पड़ेगा दो दिन पीछे। तो अगर आज वेंसडे है तो पिछले साल क्या रहा होगा, ट्यूसडे नहीं, ट्यूसडे से एक और दिन पीछे रहा होगा मंडे, तो उस दिन क्या होगा, मंडे होगा। अब इसमें क्योंकि आपको देखिए 24 जून 2019 और 24 जून 2020 के बीच में ट्वेंटी नाइन्थ फेब आ रहा है, वो कौन सा ट्वेंटी नाइन्थ फेब है, 2020 का, तो इसका मतलब 366 डेज होंगे, ना कि 365। लेकिन अगर हम इस इंटरवल की बात करें तो इसमें ट्वेंटी नाइन्थ फेब नहीं आ रहा है, तो इसमें केवल 365 डेज का ही कॉन्सेप्ट होगा। तो इस तरीके से आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो कि कौन सी डेट को कौन सा डे होगा। और अगर आपको 2 या 3 या 4 साल के बाद की भी बात पूछी गई है कि उस डेट को कौन सा दिन होगा, तो आप ऐड करके, क्योंकि हमने देख लिया कि एक साल में एक दिन एक्स्ट्रा होता है, दो साल में वो दो दिन हो जाएंगे, तीन साल में तीन हो जाएंगे। बस एक चीज़ ध्यान में रखनी है आपको कि लीप ईयर आएंगे तो उस समय दो दिन एक्स्ट्रा लेके चलना है और आपका क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएगा। और अगर वापस पीछे के लिए पूछा है, मतलब पिछले साल, उससे पिछले दो साल पहले या तीन साल पहले, तो आपको वहाँ पे बैकवर्ड डायरेक्शन में जाना है, दो दिन पीछे। अगर दो साल के बाद के बारे में पूछा है तो तीन दिन पीछे, लीप ईयर होगा तो एक दिन और एक्स्ट्रा पीछे जाएंगे। तो बस आप इस तरीके से बहुत इजीली Calendar से रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। तो क्वेश्चंस हो सकते हैं, या तो आपको डायरेक्ट सिर्फ डेट दी गई है, आपको उस दिन बताना है कि कौन सा डे होगा वीक का, या फिर आपको डेट दी गई है और उसके साथ डे भी दिया गया है कि इस दिन इस डेट को ये वाला डे था, तो इस दिन कौन सा डे होगा। तो तब आपको वो वाली कैलकुलेशन नहीं करनी है, तब आपको उसी डेट के अकॉर्डिंग चलना है, उसी डेट और डे के अकॉर्डिंग चलना है जो आपको क्वेश्चन में दिया गया है, तब इसका कोई यूज़ नहीं है। तो अगर आपको Calendar के किसी भी कॉन्सेप्ट में कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में क्वेश्चंस पूछ सकते हो। Thank you very much.
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।